ओम क्रिया बाबा जी नमः, ओम श्री मातृ नमः। नमस्ते मित्रों, राजमातंगी देवी की मुकुट विद्या की जो दीक्षा अथवा साधना होती है उसमें दूसरा भाग हम आपके सामने रख रहे हैं। इस दूसरे लेक्चर में मुकुट विद्या के जो बारह स्तर होते हैं उसका एक एवरेजली नॉर्मल एक लेक्चर आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ कि हर स्तर में किस प्रकार से परीक्षा होती है मुकुट विद्या में। और ये मुकुट विद्या हमारे ब्रह्मांड की विद्या नहीं है, वो दूसरे ब्रह्मांड की विद्या है। और श्री विद्या जिस प्रकार से हमारे पृथ्वी के ऊपर सिखाई जाती है उसी प्रकार से अलग अलग यूनिवर्सेस है, अलग अलग ब्रह्मांड में अलग अलग तरीके से वो सिखाई जाती है। तो मुकुट विद्या के ये जो बारह स्तर है, इन हर स्तर में एक व्यक्ति की, एक तपस्वी की किस प्रकार से परीक्षा होती है, हर पड़ाव पर उस व्यक्ति को किन किन विषयों से गुजरना होता है, ये हम देखेंगे। आपने पहले लेक्चर को सुना होगा, पहले लेक्चर को सुनकर ही ये दूसरा लेक्चर देखिए, क्योंकि जब आप कोई साधना करते हैं वो साधना मतलब आज के ज़माने में लोग जैसा समझते हैं वैसा नहीं है कि आप किसी गुरु के पास चले गए, उस गुरु ने आपको मंत्र दे दिया और कहा ये मंत्र का आप जाप करो, जाप करने के बाद इसका हवन करो, आपकी दीक्षा हो गई। कोई घर में आप यंत्र रखेंगे, मंत्र पढ़ेंगे, दीक्षा हो गई। इस तरह से दीक्षा मंत्र दीक्षा नहीं होती, इसको गुरु दीक्षा भी नहीं कहा जाता। मंत्र का अर्थ पता नहीं है, मंत्र को कैसे चलाना है वो पता नहीं है, मंत्र को किस प्रकार से अपने अंदर गहराई तक उतारना है वो पता नहीं है, उसे कौन सी औषधियाँ लगती है, ये मंत्र कैसे काम करेगा, उसकी आयुध विद्या क्या है, उसकी औषधि विद्या क्या है, उसके पंच महाभूतों से उससे कैसे काम करवा के लेना है, ये सारी चीज़ें जो है ये समझ में आना बहुत ज़रूरी होती है मित्रों। इसलिए हम जो है इस तरह से मंत्र दीक्षा SriVidya Pitham द्वारा नहीं देते, हम भी एक ऑथेंटिक एक विद्या जिस प्रकार से औषधि युक्त सिखानी चाहिए उसी प्रकार से हम सिखाते हैं। ये मुकुट विद्या का लेक्चर सुनने के बाद आप में भी एक विचार करने की जो आध्यात्मिक वृत्ति है उसमें बदलाव हो जाएगा और किसी भी साधना को किस प्रकार से सीखना चाहिए वो भी आपका दृष्टिकोण विस्तार करेगा। तो आप बने रहिए मुकुट विद्या के लिए। लेक्चर को शुरुआत करने से पूर्व आप हमारे चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जिनको भी हमारे SriVidya Pitham द्वारा ऑथेंटिक श्री विद्या का विषय में नॉलेज और कोर्सेस करने हैं, सिद्ध कुंजिका साधना, दुर्गा सप्तशती साधना, महामृत्युंजय साधना, प्रत्यंगिरा साधना आदि साधनाओं को सिखाने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे कोर्सेस के लिंक देख सकते हैं और मोबाइल नंबर भी मेरे पास आप आपके सामने होगा, उसके ऊपर मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी हम शुरुआत करते हैं।
मुकुट विद्या में पहला पड़ाव होता है आपकी तपस्या का आपको अनुभव आना। इसमें आपकी एकाग्रता को परखा जाता है। इस पहले पड़ाव को एकांक्षी विद्या कहा जाता है। राजमातंगी की जो मुकुट विद्या है, इसमें पहला स्तर है एकांक्षी विद्या। ये एकांक्षी एक देवी की साधना है, वो उसकी देवी का नाम है एकांक्षी। इसमें आपको कुछ चीज़ें दी जाती है और उस विषयों को करने के बाद उसमें आपकी एकाग्रता कितनी है ये देखा जाता है। यानी उसको कहा है एक एकांक्षी, मतलब एक विषय के ऊपर आप कितना मन लगा रहे हो ये होता है। इसके बाद दूसरा पड़ाव मुकुट विद्या में दूसरी स्टेज जो होती है उसको कहा है शुद्धता। इसकी देवी है शीत कमला देवी। ललिता के कमल की बाएं पंखुड़ी की वह रूप है, यानी ललिता परमेश्वरी जिस कमल के ऊपर बैठती है तो उस हर पेटल्स की एक एक देवता और एक एक विद्या होती है। तो लेफ्ट साइड के जो पेटल्स है उसका नाम है शीत कमला देवी और उस पंखुड़ी जो है बाएं पंखुड़ी की उसकी वो विद्या है। यह देवी शुद्धता करती है। तन, मन, विचार, उच्चारण, समझ, समझ मतलब जो आप समझते हैं वो, आपकी स्मृति और आध्यात्मिक बुद्धि, इन सारी चीज़ों को इकट्ठा करके इनकी शुद्धि करनी होती है। और ये बहुत कठिन काम होता है मित्रों, क्योंकि इसमें तन की शुद्धि है, मन की शुद्धि है। क्योंकि तन की शुद्धि मतलब आप दस जगहों पर जो अलग-अलग जगहों पर खाना खाते हो, जो आपके पेट में इतने सालों से गंदगी जमा है, उसका भी निवारण करना पड़ता है। आपका मन जो है अलग-अलग चीज़ों से गुजर के आपके मन के ऊपर अलग-अलग विचार आते हैं, इनको भी निकालना पड़ता है। आपके जो टोन है मंत्रों के उसको सुधारना होता है और आप आध्यात्मिक चीज़ों को किस प्रकार से सोचते हैं उसका भी एनालिटिंग होता है। और ये इस तरह से नहीं है कि आप, आप किसी मंदिर में चले गए या किसी गुरु या मूर्ति के सामने खड़े हैं और आपने प्रार्थना कर ली और कहा कि मेरा मन शुद्ध है, इस प्रकार से ये नहीं होता। ठीक है, अभी हम तीसरे स्टेज में बढ़ते हैं। मुकुट विद्या का तीसरे स्टेज में धन, वैभव इनका त्याग करना होता है। आप उसके बाद एक राजा के पास भीख मांग सको, इस प्रकार से आप में उतनी हिम्मत आनी चाहिए। यानी इस तीसरे स्टेज में आपके पास जितना भी बचा कुचा धन है, जो भी आपकी वैभव जिसको आप बोल रहे हैं, हाँ, जिसके कारण आप जी रहे हैं, तो उन सारी चीज़ों का त्याग करके एक नंगा जैसे बोलते हैं ना, उस प्रकार से होना पड़ता है कि आपके सामने कुछ भी नहीं है और आपको अभी आपके ज़रूरत पूरी करने के लिए किसी के पास भीख मांगनी है, और वो भीख भी जो है वो नॉर्मल आदमी के पास नहीं मांगनी होती, पूरे राज दरबार के सामने राजा के पास झोली फैलाकर आपको भीख मांगनी है। उतनी हिम्मत आपके पास चाहिए और उस हिम्मत की परीक्षा इसमें देखी जाती है। इतनी बड़ी हिम्मत आपके पास होगी तभी आप मुक्ति के रास्ते के लिए आगे जा सकते हो, अन्यथा नहीं। तो मुक्ति के स्टेज के लिए आगे बढ़ने के लिए यहाँ पर तीसरे स्टेज में ये एग्ज़ाम होती है। जब मुकुट विद्या का ये तीसरा स्टेज आप क्रॉस करते हो तब आप चौथे स्टेज में पहुँचते हो। तो चौथे पड़ाव में आपको एक सरसों का दाना अथवा एक गेहूं का दाना दिया जाता है और एक गेहूं के दाने के साथ आपको एक बोरी सोना दिया जाता है, जिसमें एक पूरा का पूरा बोरी सोना भर के पड़ा होगा। तो आप उसमें से क्या चुनोगे? एक गेहूं का दाना चुनोगे या एक बोरी सोना चुनोगे? इन दोनों में से किस एक परीक्षा होती है कि आपको इसमें से क्या करना है और आप उसको लेने के बाद, चुनने के बाद आप करेंगे क्या, यह परीक्षा होती है। धन सत्य क्या है और आपकी समझ क्या है, ठीक है। यानी आप जिस धन का, यानी जो अगर सोना है तो सोना भी एक्चुअली धन है और एक गेहूं भी आपका धन होता है। तो गेहूं किस प्रकार से धन है, सोना किस प्रकार से धन है, इसकी समझ आप में किस प्रकार से आ रही है, उसकी परीक्षा होती है। इसे हम वासना और समझ भी कह सकते हैं। चौथे पड़ाव में जो देवी होती है उसे मिलने की शक्ति और पात्रता आपको, आप में है क्या, यह इसमें परखा जाता है मित्रों। ये हो गए चार स्टेजेस। अभी हम मुकुट विद्या के पांचवें स्तर पर जाते हैं। पांचवें स्तर में स्त्री और पुरुष दीक्षा होती है। इसमें स्त्री साधक है, उसे पुरुष का रूप लेकर और एक पुरुष की प्रकृति लेकर पुरुष की एग्जाम देनी पड़ती है, परीक्षा देनी पड़ती है। और अगर कोई पुरुष साधक है उसे स्त्री की परीक्षा देनी पड़ती है। आप पूरा मनुष्य भाव निकाल कर, यानी आप अगर एक पुरुष है तो आप में से आपको पूरा पुरुष का जो मनुष्य भाव है उसको निकालना पड़ता है और आपके अंदर एक स्त्री की भावना लानी पड़ती है और वो स्त्री किन किन चीज़ों से गुजर रही है तो ये इसका अनुभव करना पड़ता है। इसकी परीक्षा इसलिए है कि आप एक आत्मा बने रहे और आपके ऊपर किसी स्त्री या पुरुष ऐसे मनुष्य भाव का आपके ऊपर असर ना हो और एक आप शुद्ध आत्मा बनो, इसके लिए ये पांचवा पड़ाव होता है।
परीक्षा लेने वाले की और देने वाले को पता ही चलना नहीं चाहिए कि आप स्त्री हो या पुरुष हो। यानी अगर आपका गुरु आपकी परीक्षा देख रहा है तो गुरु को भी एक सर्टन स्टेज पर यह समझ में आना चाहिए कि मैं किसी पुरुष की भी परीक्षा नहीं ले रहा हूँ और ना स्त्री की परीक्षा ले रहा हूँ, वो बस एक आत्मा है और एक साधक है। ये उस, उसके ये क्या बोल सकते हैं, अंतिम जो उत्तर होगा ये इस तरह से आना चाहिए, ठीक है। तथा आप पुरुष है तो एक स्त्री का जीवन जीने के लिए आप तैयार हो क्या, वही स्त्री के बारे में भी लागू होता है कि अगर कोई स्त्री है तो आप एक पुरुष का जीवन जीने के लिए सही हो क्या, आप वो जी सकते हो क्या, ये सारी परीक्षाएं इसमें होती है। यही दोनों एनर्जी को संतुलित करना आना चाहिए। ये इस प्रकार से है स्त्री और पुरुष तत्वों को संतुलित करना, ठीक है। अब हम मुकुट विद्या के छठवें पड़ाव की ओर आगे बढ़ते हैं। छठवें पड़ाव पर आपकी कला की परीक्षा होती है। आपको एक कला सीखनी है और उसे सीखने के लिए आपके पास इतना पैसा और अन्य कोई चीज़ है ही नहीं कि आप वो पैसे देकर या धन देकर या दक्षिणा देकर या उसकी फीस देकर वो आप कला सीख सकते हो, ठीक है। और आप, आपके सामने वो परीक्षा ऐसी होती है कि वो कला सीखने के लिए आपको कोई ना कोई दान दक्षिणा कुछ देनी ही पड़ती है। विदाउट दान दक्षिणा वो सीख नहीं सकते। तो वो कला सीखने के लिए आपको दक्षिणा तैयार करनी है, इकट्ठा करनी है। तो वो दक्षिणा आप इकट्ठा कैसे करेंगे, ये उसकी एग्ज़ाम होती है। तो आप उसे सीखने के लिए क्या कर सकते हैं, आपको उसे सीखने के लिए ऐसी खुद की तपस्या करनी पड़ेगी कि आप अपने ही तप से निर्माण की हुई शक्ति उस कला को अर्पण कर सकते हो। तो यह आपकी एग्ज़ाम होती है यहाँ पर छठवें पड़ाव में। इसमें आपकी तपस्या खुद बोलनी चाहिए कि आपने कितनी मेहनत की है। तो मित्रों, ये बहुत बड़े लेवल का सब्जेक्ट है, इसलिए मित्रों ये बोल बच्चन वाले मंत्र दीक्षाएं जो होती है इस तरह से नहीं होती कि किसी ने मंत्र दे दिया, चांट कर लिया, फिर मैंने इतनी दीक्षाएं ले ली, उतनी दीक्षा ले ली। ये भ्रम की कल्पनाओं से आप उभर जाओ मित्रों। एक साधक को, एक तपस्वी को कितने कितने स्टेजेस से निकलना पड़ता है ये आप देखिए। अभी हम मुकुट विद्या के सातवें स्तर की ओर बढ़ते हैं। सातवें पड़ाव में दृष्टिवेद की परीक्षा होती है। ये सातवें स्टेज को दृष्टिवेद कहा जाता है। आपने अब इतनी परीक्षा है तो आपकी यानी आपने इतने पड़ाव क्रॉस किए हैं, तो उसके बाद आपकी होती है दृष्टि की परीक्षा। उदाहरण स्वरूप में मैं बताता हूँ, अगर आपको कमल दिया गया, कमल का फूल दिया गया, तो उसको आप आगे की ओर से भी देखने की एक प्रकार से बुद्धि चाहिए और उस कमल के पंखुड़ी को पीछे के साइड से भी देखने की क्षमता आप में चाहिए। कमल को उजाले में कमल किस प्रकार से दिखता है, अंधेरे में कमल किस प्रकार से दिखता है, इन सारी चीज़ों की यहाँ पर परीक्षा होती है। तो ये एक उदाहरण के लिए रूप में बताया, यहाँ पर एक अलग-अलग विषयों को लिया जाता है और उन विषयों को आप अंधेरे में, उजाले में, इस साइड से, उस साइड से या अनदर साइड से किस प्रकार से उन चीज़ों को देख सकते हो, इसकी परीक्षा वहाँ पर होती है। ठीक है, सातवें पड़ाव के बाद हम आगे बढ़ते हैं आठवें पड़ाव में। आठवें पड़ाव में के दीक्षा का नाम होता है मूक वेद परीक्षा। मुख वेद परीक्षा में तीन भाग में परीक्षा होती है। पहले किसी स्त्री के सामने खड़ा होना पड़ता है, दूसरे में आपको एक गुरु के सामने खड़ा होना पड़ता है और दूसरे के बाद तीसरे में किसी पुरुष के सामने खड़ा होना पड़ता है। ऐसे स्त्री, गुरु और पुरुष, इन तीनों के सामने स्टेप बाय स्टेप खड़ा होना पड़ता है और इस प्रकार से परीक्षा देनी होती है। इसमें आपकी, आपके शब्दों के ऊपर कितना नियंत्रण है, आपकी बुद्धि पहले चलती है या मुख पहले चलता है और ये कितना चलता है, इसकी यहाँ पर परीक्षा होती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, मैंने एक सारा सार रूप में आपको बताया है। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अनाप शनाप इतना बड़बड़ते इतना बड़बड़ते और मुंह से सब निकाल छोड़ देते हैं। ठीक है, तो बुद्धि की परीक्षा बहुत ज़रूरी है और आप कितना बोलते हैं और कितना ज़रूरी बोलना आवश्यक है, ये बहुत ज़रूरी है। नववे, अब ये नौवा जो स्टेज है, नौवा पड़ाव है, उसको कहते हैं घ्रूण एकाग्रता गेय परीक्षा। घ्रूण एकाग्रता गेय परीक्षा में इसमें एक पागल व्यक्ति होता है जो अपने साथ ही खेलता रहता है, दूसरी जगह एक सुंदर स्त्री होती है। फिर आप दोनों में से किसकी बात सुनोगे और उनके हाव-भाव के जो प्रदर्शन होते हैं वो किस प्रकार से आकलन करोगे, इसमें आपकी बुद्धि जो है किसका कितनी एकाग्रता से गहराई से सुनती है, काम करती है और आगे उसमें क्या करना है वो आपकी परीक्षा है इसमें। क्योंकि एक पागल व्यक्ति जो हाव-भाव कर रहा है उसमें से आप क्या अनुमान लगाएंगे और एक सुंदर स्त्री जो आपकी प्रेयसी जैसी है, जो आपको बुला रही है अपने अपने अलग-अलग विलोभनीय कृत्य करके, उसमें से आप क्या समझते हैं, ये आपकी परीक्षा यहाँ पर होती है। इसको कहा है घ्रूण एकाग्रता गेय परीक्षा। हमने नौ पड़ावों को क्रॉस किया है, हम दसवें स्तर के मुकुट विद्या के ऊपर जाते हैं। दसवें पड़ाव में कष्ट साहन विद्या आती है। इस मुकुट विद्या के कष्ट साहन विद्या में इसमें एक पत्थर आपको दिया जाता है।
यानी आपको कुछ हीरे दिए जाते हैं और हीरे पत्थर की चक्की के ऊपर जैसे आटा, गेहूँ कैसे पिसा, पीसकर आटा बनाया जाता है, हाँ, तो अभी तो मशीन में बनाया जाता है, परंतु पत्थर की चक्की होती है और उस, उस चक्की को हाथ से चलाना होता है, तब जाके वो गेहूँ का आटा बनता है। तो यहाँ पर आपके सामने चक्की दी जाती है पत्थर की और आपको कुछ हीरे दिए जाते हैं और ये हीरे जो है, ये हीरे उस चक्की में डालकर आपको हाथ से उस पत्थर को गोल गोल घुमाना होता है। और यहाँ पर आपकी परीक्षा ये है कि जै-, जैसे गेहूँ बारीक पीसकर आटा बनता है, वैसे वो हीरा जो है वो आटा बनता है क्या, उसके टुकड़े होते हैं क्या, ये आपकी परीक्षा होती है। तो आप सोचेंगे ये कौन सी परीक्षा है, परंतु मित्रों ये बहुत कठिन परीक्षा है और आप सोचिए उसको दसवें स्तर पर रखा गया है तो कुछ कारण होगा उसके लिए रखा है। आप में हीरा जो होता है सभी ग्रहों में या सभी रत्न है, सभी पत्थर है, तो इनमें सबसे कठिन रत्न जो है वो हीरा है और हीरो के, हीरे को तोड़ने के लिए हीरा ही लगता है, इतना वो कठिन है। तो इतने बड़े हीरे को तोड़ने के लिए आपकी एकाग्रता, आपकी तपस्या उतनी सक्षम हुई है क्या, ये यहाँ पर देखा जाता है। आप में उतने कष्ट सहने की ताकत है क्या, कि आप में उतनी कैपेसिटी है क्या कि उस हीरे को आप तोड़ सको। और बाद में उस टूटे हुए हीरो को एक करके आपके गुरु बोलेंगे, वो एक चीज़ बनाकर देवी को अर्पण करनी होती है। आपसे वो उस टूटे हुए हीरो को जोड़कर मुकुट भी बनाना बोल सकते हैं या कोई भी एक गहना बनाने के लिए भी कह सकते हैं कि जो आपको देवी को अर्पण करना है बाद में। इसमें आपकी बुद्धि कितनी चल रही है, हीरा तोड़ने में वह बुद्धि सक्षम है कि नहीं, उतनी आपकी तपस्या और बुद्धि की आकलन की परीक्षा होती है। ये बहुत अत्यंत कठिन सब्जेक्ट है मित्रों। और हीरा जो होता है ना, वो ऐसे हथौड़ा मारकर भी नहीं टूटता। तो आप सोचिए पत्थर में घिसने से हीरा टूटेगा कैसे, तो वहाँ पर आपकी एक अकल लगनी चाहिए कि हमें हीरा ये तोड़ना कैसे है। ये होता है दसवें स्तर में। ग्यारहवें स्तर में, ग्यारहवें स्तर का जो मुकुट विद्या का भाग है, इसमें होता है मंत्र उच्चारण की क्रिया। इसमें आपको कुछ मंत्रों की दीक्षा दी जाती है, उनका उच्चारण सिखाया जाता है और ये उच्चारण आप किस प्रकार से कर रहे हैं ये देखा जाता है। परंतु ये इतना सामान्य सब्जेक्ट नहीं है। इसमें आप मंत्र को कहाँ रोकना है, कहाँ नहीं रोकना है, हर एक मंत्र का उच्चारण वहाँ वैसा ही क्यों होता है, ध्वनि, वो ध्वनि शास्त्र का अभ्यास होता है यहाँ पर। यह समझने के बाद उन मंत्रों का अनुष्ठान भी लेना पड़ता है। तो एक बहुत लंबी प्रक्रिया है। इन मंत्रों से आपको एक शक्ति निर्माण करनी पड़ती है। जैसे कि अगर आपको कोई मिट्टी दी है तो उस मिट्टी को घोलने के बाद उस मिट्टी का आटा बनाना होता है और उस मिट्टी को घोलने के बाद आपको कोई चीज़ बनानी है, मटका या कोई आकृति या शिल्प बनाना है। उसी प्रकार से आपको मंत्र जो दिए गए हैं इनको एनालाइज करके उनको घोट घोट कर आप एक अपनी एक दैवीय शक्ति का निर्माण आपको करना है। ठीक है, ये आपकी यहाँ एग्ज़ाम होती है। तो इसलिए हम मित्रों कहते हैं कि ये मंत्र लेकर चांट करने को जो रट्टा मारना कहते हैं ना, वो बंद कर लीजिए। इस प्रकार से महाविद्याओं की दीक्षा नहीं होती, इस प्रकार से गायत्री मंत्र की दीक्षाएं नहीं होती। विद्या से भी विद्या निर्माण करने की, विद्या से भी कला निर्माण करने से और विद्या से भी एक शक्ति को निर्माण करने की जो क्षमता आप में आनी चाहिए और वो बहुत ज़रूरी है, उसको कहते हैं महाविद्या अथवा श्री विद्या। अभी हम मुकुट विद्या के बारहवें स्तर में जा रहे हैं। मुकुट विद्या का जो बारहवां स्तर है, इसमें आपने जो मंत्र की दीक्षा ली है उनका अनुक्रमण करना होता है। अनुक्रमण अर्थात यह कि एक जगह पर बैठकर उस पूर्ण विधि को प्रॉपरली अंतिम स्टेज में करना, ठीक है। और आपने अभी तक जो किया है उसका अनुकरण करना, ये लास्ट स्टेज में एक एग्ज़ाम होती है। ये एग्ज़ाम भी बहुत बड़ी होती है। और जब आप इन सारी चीज़ों को क्रॉस करते हो तब आप मातंगी के जगत में जो अलग-अलग शक्तियाँ होती है तो आपकी परीक्षा देखकर आपने कितने प्रकार से उसको किया है वो देख कर आपको उसका फल मिलता है। या फिर आप मातंगी के गुरु मंडल में जाकर बैठेंगे या शक्तियों के मंडल में जाकर बैठेंगे तो आपको, या फिर आपको आगे बढ़ने बढ़ना है तो वो मातंगी देवी, राजा मातंगी देवी निर्णय लेगी कि आपको कहाँ आगे बढ़ाना है, क्योंकि आपको, आपने इन सारी स्तरों को क्रॉस किया है मित्रों। तो आप कल्पना कर लीजिए मित्रों कि ये इस प्रकार से इतना कठिन है और आज के ज़माने में लोग मंत्र के मंत्र लेते हैं और उसका जप करते रहते हैं। ना तर्पण की विधि पता है, ना अभिषेकम की विधि पता है, ना यंत्र पूजन की विधि पता है, और हवन में किस आयुधों का उपयोग करना है वो भी पता नहीं है। कौन सी एनर्जी कहाँ अपने शरीर में ट्रांसफ़र करनी है वो भी पता नहीं है। श्री विद्या को भोग और मोक्ष की विद्या कही जाती है, पर सच में श्री विद्या भोग कैसे देंगी, मोक्ष कैसे देगी, ये भी पता नहीं है मित्रों। तो ऐसे आधे अधूरे नॉलेज को लेकर जो दीक्षाएं होती है वो बाद में उस व्यक्ति को श्रापित करती है, और बाद में ये श्रापित विषय जो होते हैं आपको और आपके आने वाली आगे की पीढ़ी जो होती है उसको तंग करती है, और ये श्राप कुल में जमा हो जाता है।
तो महाविद्याओं के साथ इस तरह से खेलना जो होता है वो गलत है। सही नॉलेज ले लीजिए। श्री विद्या में इसलिए ही महागणपति, राजमातंगी, वराही, बाला ललिता ये स्टेजेस होती है। बगलामुखी में भी अलग अलग प्रकार के स्टेजेस है, महाकाली में भी अलग अलग प्रकार के स्टेजेस होते हैं और इनका प्रॉपर नॉलेज लेकर ही आगे बढ़ना, एक योग्य दिशा में आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी है। नहीं तो आपके जीवन और आत्मा के ऊपर, कुलाचार के ऊपर गलत दीक्षा लेने के कारण लांछन भी लगता है। और यहाँ पर कोई आप साधना या मंत्र का चांड करते हो तो यहाँ पर आप बहुत सारे लोग ऐसा समझते हैं कि देवी है, देवी माता के रूप में आएगी, माँ के रूप में आएगी, मम्मी के रूप में आएगी, देवी देवी बन के आएगी और हमारे ऊपर करुणा का वर्षाव करेगी। हम भक्ति भाव से और श्रद्धा और प्रेम से ये साधना कर रहे हैं, हमारा कोई नुकसान नहीं होगा। मित्रों, इस प्रकार से कोई देवी, कोई देवता जो होता है, कोई लाड़ प्यार करने के लिए नहीं आता मित्रों। ये सारे भ्रम की कल्पनाएं होती है। तो सही समय पर उभर कर आदमी आगे बढ़ सके वो अच्छा रहता है। आप हमारे YouTube चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हमारा ये लेक्चर आपको कैसा लगा वो भी बताइए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे कोर्सेज के लिंक दिए गए हैं और आपको कुछ हमारे यहाँ से प्रॉपरली सीखना है तो मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। SriVidya Pitham डॉट कॉम हमारा ब्लॉग भी है, वहाँ पर भी आप विजिट कर सकते हैं मित्रों। धन्यवाद।